हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे Album Toolkit के क्विक टूल्स ऑप्शन के बारे में। ये ऑप्शन कहाँ मिलता है मैं आपको दिखाता हूँ। ये ऑप्शन आपको टेम्पलेट सेक्शन के अंदर राइट क्लिक करने पे मिल जाएगा। इसे आप यहाँ पर रख सकते हैं और इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यही जो ऑप्शन है यहाँ पर और भी ढेर सारी जगह पर दिया हुआ है, जैसे बटन मोड में यहाँ पर क्विक टूल का ऑप्शन दिया हुआ है, जिसे आप यहाँ पर रख सकते हैं। इसी तरीके से वो पीएसडी फ्रेम के अंदर भी दिया हुआ है, राइट क्लिक क्विक टूल। यहाँ पर वो सारे ऑप्शंस हैं जिसका इस्तेमाल आप लोग Album Designing के दौरान फ्रिक्वेंटली करते हैं। ओके, जस्ट फॉर एग्जांपल वो पीएनजी फ्रेम के अंदर भी दिया हुआ है क्विक टूल। तो कहीं से भी आपको क्विक टूल ओपन कर लेना है। इसमें जो ढेर सारे ऑप्शन दिए हुए हैं वो यहाँ पर भी दिए हुए हैं, बटन मोड के अंदर भी दिए हुए हैं अच्छे से, लेकिन यहाँ पर आप उनका क्विकली इस्तेमाल कर पाए, आपको बार-बार बटन मोड में जाने की ज़रूरत ना पड़े या फिर यहाँ पर जाने की ज़रूरत ना पड़े या फिर, अ, क्लिप आर्ट डालना हो तो यहाँ पर जाने की ज़रूरत ना पड़े, इसलिए यहाँ पर ये क्विक टूल बनाया गया है। इसका इस्तेमाल कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा। ये यहाँ पर ढेर सारे ऑप्शन हैं तो ये वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा ताकि आप इन सभी ऑप्शंस का इस्तेमाल अच्छे से कर सकें। ओके, जैसे आप पहला सेक्शन है टेम्पलेट का, आप किसी भी टेम्पलेट पे डबल क्लिक करते हैं वो टेम्पलेट ओपन हो जाता है। ये देखिए वो टेम्पलेट ओपन हो गया। मान लेते हैं कि आप यहाँ पर जो रेडीमेड टेम्पलेट्स दिए हैं उसके साथ काम नहीं करना चाहते हैं, या उस टेम्पलेट में कुछ मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, या फिर बिल्कुल नए पेज में काम करना चाहते हैं, तो यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। सबसे पहला ऑप्शन है न्यू पेज का। मैं यहाँ पर आपको सीरियल नंबर वाइज नहीं बता रहा हूँ, जो मेन मेन ऑप्शन है पहले उसको बता रहा हूँ और उसके बाद में बाकी सबको बताऊँगा। तो यहाँ पर देखिए न्यू पेज बटन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अलग-अलग पेज साइज का ऑप्शन आ जाएगा। जिस भी साइज का पेज आप बनाना चाहते हैं, जैसे मैंने बारह छत्तीस पे क्लिक किया, बारह छत्तीस का एक पेज ओपन हो गया। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है अप्लाई एलिमेंट का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे तो पूछा जाएगा कि आप क्या अप्लाई करना चाहते हैं, wallpaper, PSD frame, mask frame, clip art, क्या अप्लाई करना चाहते हैं। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिप आर्ट पे क्लिक किया तो क्लिप आर्ट का फोल्डर ओपन हो जाएगा। आप कोई सा भी क्लिप आर्ट ले लीजिएगा, डबल क्लिक कीजिएगा, वो क्लिप आर्ट वहाँ पर जाके अप्लाई हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने लेयर पैनल को हाइड करके रखा है जानबूझ के, क्योंकि मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ। जैसे अभी यहाँ पर क्लिप आर्ट अप्लाई हो गया और अब मैं अगर यहाँ पर बैकग्राउंड अप्लाई करना चाहता हूँ तो यहाँ पर देखिए मैंने वॉलपेपर के बटन पे क्लिक किया तो वो बैकग्राउंड ऑटोमेटिक बैकग्राउंड के फोल्डर में जाके अप्लाई हो जाएगा, वो इस क्लिप आर्ट के ऊपर अप्लाई नहीं होगा। मतलब आपको लेयर सेलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है कि आप पहले बैकग्राउंड लेयर सेलेक्ट करें उसके बाद फिर आपको वॉलपेपर डालना है, ऐसा कोई ज़रूरत नहीं है। ओके, ये देखिए अब मैं इस क्लिप आर्ट को किसी दूसरी जगह पर ले जाकर रख देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर इसको रख दिया।
इसी तरीके से यहाँ पर अप्लाई एलिमेंट में जाके आप PSD frame, PNG frame, mask frame, JPG text, PSD text, ये सब भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने पीएनजी फ्रेम बटन पे क्लिक किया, पीएनजी फ्रेम का फोल्डर ओपन हो जाएगा। मैं कोई सा भी एक पीएनजी सेलेक्ट कर लेता हूँ, वो पीएनजी फ्रेम यहाँ पर आके सेट हो गया। इसे आप छोटा बड़ा जो भी करना चाहें आप कर सकते हैं। चलिए, मुझे वॉलपेपर पसंद नहीं आ रहा है, मैं अप्लाई एलिमेंट में गया, वॉलपेपर, कोई दूसरा वॉलपेपर मैंने ले लिया, वो वॉलपेपर यहाँ पर आके ऑटोमेटिक अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ पर से आप ढेर सारे एलिमेंट्स अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने मास्क फ्रेम बटन पे क्लिक किया, मैंने ये मास्क ले लिया, वो मास्क यहाँ पर आके अप्लाई हो जाएगा। इसे छोटा बड़ा जो भी करना है आप कर सकते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर पीएसडी फ्रेम का ऑप्शन है, पीएसडी फ्रेम बटन पे आपको क्लिक करना है, पीएसडी फ्रेम का फोल्डर ओपन हो जाएगा। कोई सा भी पीएसडी फ्रेम आप डबल क्लिक करके पेज में अप्लाई कर सकते हैं। उसे बाद में आप छोटा बड़ा करके जहाँ पर भी रखना हो आप रख दीजिए। तो ये है अप्लाई एलिमेंट का ऑप्शन। और यहाँ पर आप देखिए जो भी एलिमेंट्स हैं, जैसे wallpaper, PSD frame, PNG frame, mask frame, clip art, JPG text, PSD text, ये सब आप सेव करके भी रख सकते हैं। अपने खुद के एलिमेंट भी बना सकते हैं। कैसे बनाना है आप ये देखिए। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, इन सारे एलिमेंट्स को सेलेक्ट ऑल करके डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पर बस बैकग्राउंड है। मैंने यहाँ पर एक काम किया, बैकग्राउंड बटन पे क्लिक किया, ग्रेडियंट बैकग्राउंड, यहाँ पर ग्रेडियंट बैकग्राउंड बन गया है। चलिए मैं यहाँ पर जाके कुछ और बैकग्राउंड, जैसे ये एक बैकग्राउंड मैंने बना लिया और मुझे ये बैकग्राउंड अच्छा लग रहा है। मैं चाहता हूँ कि फ्यूचर में इसे मैं एज अ वॉलपेपर इस्तेमाल कर सकूँ। तो यहाँ पर देखिए सेव एलिमेंट का ऑप्शन दिया हुआ है। मैं सेव एलिमेंट में गया, वॉलपेपर बटन पे क्लिक किया तो वो बैकग्राउंड हमारा इस फोल्डर में जाके सेव हो जाएगा। यहाँ पर आप देखिए वो सेव हो गया है। तो अगली बार से मैं जब भी कोई न्यू पेज लूँगा, जैसे मैंने बारह छत्तीस का पेज ले लिया, अप्लाई एलिमेंट वॉलपेपर, यहाँ पर आप देखिए मैं सीधे सीधे वहाँ पर इस वॉलपेपर को अप्लाई कर सकता हूँ। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं इसमें कुछ और मॉडिफिकेशन करता हूँ, जैसे मैं, मैंने इतना एरिया सेलेक्ट कर दिया और यहाँ पर मैं अप्लाई एलिमेंट वॉलपेपर, कोई दूसरा वॉलपेपर यहाँ पर मैं डाल देता हूँ। जैसे मैंने ये वॉलपेपर डाल दिया तो आप देख सकते हैं कि आधे में ऐसा वॉलपेपर है, आधे में ऐसा वॉलपेपर है। और चलिए मैं एक काम करता हूँ, मैं यहाँ पर इतना एरिया और सेलेक्ट कर लेता हूँ और अप्लाई एलिमेंट वॉलपेपर, इसमें भी मैं वही वॉलपेपर को अप्लाई कर देता हूँ दोबारा। ये देखिए ऐसा कर दिया। चलिए मान लेते हैं कि ये वॉलपेपर आपको अच्छा लग रहा है, तो आपको क्या करना है, ये सभी लेयर्स को सेलेक्ट करना है शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए, और यहाँ सेव एलिमेंट वॉलपेपर, तो वो एक नया वॉलपेपर बन के यहाँ पर सेव हो जाएगा आपके वॉलपेपर के फोल्डर में। ये देखिए, फॉर एग्जांपल ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, मैंने यहाँ पर बैकग्राउंड बटन पे क्लिक किया, ड्यूल कलर बैकग्राउंड कर दिया। एक साइड मुझे चाहिए ऐसा ब्लू कलर और दूसरे साइड चाहिए ऐसा वाइट कलर, सही लग रहा है ये। अब मुझे इसे सेव करना है, सेव एलिमेंट वॉलपेपर, वो वॉलपेपर के फोल्डर में जाके ऑटोमेटिक सेव हो जाएगा, जिसे बाद में आप इस्तेमाल कर पाएंगे। ये देखिए यहाँ पर ये सेव हो चुका है। उसी तरीके से मान लीजिए आपको कुछ आ, क्लिप आर्ट बनाना है। जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर लिख दिया हैप्पी वेडिंग या फिर कुछ भी, मैंने यहाँ पर लिख दिया हैप्पी, इसका साइज बड़ा कर देता हूँ मैं, और यहाँ पर लिख दिया मेमोरीज। मेमोरीज का फ़ॉन्ट मैं चेंज कर देता हूँ, इसे मैं बोल्ड कर देता हूँ। मैंने ऐसा लिख दिया, इसे मैं ब्लैक कलर में डाल देता हूँ, और ये जो हैप्पी है इसे मैं किसी दूसरे कलर में रख लेता हूँ, जैसा मैंने इसमें रख दिया रेड कलर। अब ये जो दो लेयर हैं इसे मुझे as a clip art save करना है, तो सेव एलिमेंट क्लिप आर्ट, वो ऑटोमेटिक क्लिप आर्ट के रूप में सेव हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो क्लिप आर्ट के रूप में सेव हो गया है। ओके, यहाँ पर ऊपर में सेव हुआ है लग रहा है, happy moments, okay happy memories यहाँ पर आप देखिए फर्स्ट में ही सेव हो गया है। तो इसे आप बाद में इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको क्या करना है, बस अप्लाई एलिमेंट बटन पे क्लिक करना है, क्लिप आर्ट, ये देखिए वो यहाँ पर आके अप्लाई हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपनी लैंग्वेज में, हिंदी में, इंग्लिश में, तमिल में, मलयालम में, जिस भी लैंग्वेज में आप लिखते हैं उसे एज अ क्लिप आर्ट आप फ्यूचर में इस्तेमाल करने के लिए सेव कर सकते हैं। उसी तरीके से मान लेते हैं कि इसे मुझे पीएसडी फॉर्मेट में रखना है, तो भी आप इसे सेव कर सकते हैं। सेव एलिमेंट पीएसडी टेक्स्ट, ये देखिए हैप्पी मेमोरीज नाम से यहाँ पर एक पीएसडी टेक्स्ट आ गया है और इसे आप बाद में अप्लाई कर सकते हैं। कोई सा भी आप पेज लीजिए, एक न्यू पेज मैंने ले लिया और यहाँ पर से अप्लाई एलिमेंट पीएसडी टेक्स्ट, यहाँ पर से हैप्पी मेमोरीज। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये पीएसडी फॉर्मेट में है, जिसे आप बाद में चाहें तो इसके जो टेक्स्ट हैं उसे आप चेंज कर सकते हैं। ये देखिए मेमोरीज के बदले मैंने कर दिया वेडिंग, हैप्पी वेडिंग। तो इस तरीके से आप पीएसडी टेक्स्ट भी सेव कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल आपको कोई फ्रेम बनाना है तो आप फ्रेम बना के भी सेव कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप देखिए मैंने इतना एक एरिया ले लिया, इसमें कोई सा भी एक सॉलिड कलर फिल कर दिया, ग्रे कलर, और चलिए इतना एरिया लिया, यहाँ पर मैं कुछ दूसरा कलर फिल कर देता हूँ। यहाँ पर मैंने फिल कर दिया ब्लैक कलर। मैं इतना एरिया लेता हूँ और यहाँ पर भी फिल कर देता हूँ ब्लैक कलर।
ओके, और मैं काम करता हूँ, एक इतना एरिया सेलेक्ट करता हूँ और इसमें फिल कर देता हूँ कुछ दूसरा कलर, जैसे रेड कलर। इसी को मैं डुप्लीकेट कर लेता हूँ, अल्ट के साथ मैंने ड्रैग कर लिया और इसे मैंने यहाँ रख दिया ऐसा। तो चलिए मान लेते हैं कि ये एक पीएसडी फ्रेम है। तो आपको इस पीएसडी फ्रेम को अब सेव करना है, तो आपको क्या करना है, सभी लेयर्स को सेलेक्ट करना है, सेव एलिमेंट पीएसडी फ्रेम, तो वो एज अ पीएसडी फ्रेम आपके पीएसडी फ्रेम के फोल्डर में जाके सेव हो जाएगा। ये देखिए पीएसडी फ्रेम यहाँ पर सेव हो चुका है। सेव एलिमेंट ऑप्शन का इस्तेमाल आप एक दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। अगर आपको खुद से क्लिप आर्ट नहीं बनाना, खुद से पीएसडी फ्रेम नहीं बनाना, तो आपके पास जो भी टेम्पलेट्स अवेलेबल है, जस्ट फॉर एग्जांपल ये देखिए, मैंने यहाँ पर से इस टेम्पलेट को डबल क्लिक करके ओपन कर दिया, यहाँ पर इसको भी डबल क्लिक करके ओपन कर दिया। ओके, जैसे यहाँ पर आप देखिए ये एक फ्रेम है, ये एक फ्रेम है, मुझे ऐसा ही एक फ्रेम और बनाना है, मतलब इसको कुछ मॉडिफाई करना चाहता हूँ और इसको पीएसडी फ्रेम के रूप में सेव करना चाहता हूँ। ये देखिए मैंने क्या किया, यहाँ पर एक इतना एरिया सेलेक्ट किया, एरिया टू फ्रेम बटन पे क्लिक किया, वो एक फ्रेम में कन्वर्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसमें स्ट्रोक डाल देता हूँ, कोई सा भी स्ट्रोक मैंने डाल दिया। अब ये जो दो लेयर है, एक लेयर ये और एक लेयर ये, मुझे इसे as a PSD frame save करना है। इन दोनों लेयर को मैंने सेलेक्ट किया, सेव एलिमेंट पीएसडी फ्रेम, तो वो पीएसडी फ्रेम के रूप में सेव हो गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे सेव हो गया होगा, ये देखिए ये सेव हो गया है। तो इसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं फ्यूचर में। एक न्यू पेज लेना है आपको, ये देखिए न्यू पेज मैंने ले लिया, अप्लाई एलिमेंट पीएसडी फ्रेम, मैं उस पीएसडी फ्रेम को सेलेक्ट कर लेता हूँ, डबल क्लिक, और वो आपके पेज में जाके सेट हो जाएगा, जिसे आप बाद में छोटा बड़ा जो भी करना चाहें आप कर सकते हैं। जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने एक काम किया, यहाँ पर सॉरी मैं इस फ्रेम को ले लेता हूँ, इस टेम्पलेट को। यहाँ पर मुझे ये फ्रेम अच्छा लग रहा है, मैंने एक काम किया, इसी को अल्ट के साथ ऐसे डुप्लीकेट कर लिया, इसे मैंने ऐसे छोटा कर लिया, इसे मैंने यहाँ पर ऐसा रख दिया। अब मेरे पास एक कॉम्बिनेशन और बन गया है। यहाँ पर आप देखिए मैंने इतने सारे फ्रेम को सेलेक्ट किया, फ्रेम लेयर को, और सेव एलिमेंट पीएसडी फ्रेम, तो वो पीएसडी फ्रेम भी सेव हो जाएगा एक नए वर्जन में। यहाँ पर आप देखिए सबसे नीचे में ये पीएसडी फ्रेम सेव हो गया है। इसी तरीके से कोई सा भी अगर कोई क्लिप आर्ट दिख रहा है आपको कोई से भी पीएसडी टेम्पलेट में, आप उसे सेव करना चाहते हैं तो क्लिप आर्ट की लेयर को सिलेक्ट कीजिए, सेव एलिमेंट में जाके सेव क्लिप आर्ट कर दीजिए। अगर आपको कुछ दूसरा एलिमेंट अच्छा लग रहा है उस एलिमेंट को सेलेक्ट कीजिए, सेव एलिमेंट में जाके उसको जो जिस फॉर्मेट में भी आप उसे सेव करना चाहते हैं आप सेव कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको मैनुअली ही फ्रेम बनाना है, आप मार्केट के जो पीएसडी टेम्पलेट्स हैं उसके फ्रेम को भी सेव कर सकते हैं और फ्यूचर में इस्तेमाल कर सकते हैं। ओके, इसे मैंने कर दिया क्लोज। जैसे ये फ्रेम मुझे अच्छा लग रहा है, इसे मुझे as a PSD frame save करना है, तो मैं सभी फ्रेम वाली लेयर को सिलेक्ट करूँगा, save element, save PSD frame, तो वो as a PSD frame save हो जाएगा। यहाँ पर आप देखिए ये as a PSD frame save हो गया है। तो इस तरीके से जितने सारे एलिमेंट्स आप कलेक्ट करते जाएंगे, आपका Album Designing का काम उतना ज़्यादा बेटर होता जाएगा। तो यहाँ पर हमने देख लिया new page, apply element, save element, और यहाँ पर दिया हुआ है फ्लैटन। मतलब फ्लैटन किस काम आता है ये देखिए, जब भी हम लोग कोई पेज डिजाइन कर लेते हैं या फिर जस्ट फॉर एग्जांपल ये एक पीएसडी टेम्पलेट ले लिया हमने, इसमें मल्टीपल लेयर्स हैं, आप देख सकते हैं मल्टीपल लेयर्स हैं। जैसे ही आप फ्लैटन बटन पे क्लिक करते हैं सभी लेयर्स फ्लैटन हो जाते हैं। मतलब आपको सेव करने से पहले अगर जेपीजी बनाना हो तो आप फ्लैटन बटन पे क्लिक कीजिएगा। अब देखते हैं कि ये रेस्टराइज बटन क्या काम करता है। जस्ट फॉर एग्जांपल मैं एक पेज डिजाइन कर लेता हूँ। मैंने यहाँ पर से इतने फोटोग्राफ्स को ड्रैग किया और फोटोशॉप में ओपन कर लिया। यहाँ से मैं जाता हूँ ऑटो पेज ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ, auto page, fill as smart object. मैंने ऑटो पेज बटन पे क्लिक किया, कोई सा भी एक पीएसडी सेलेक्ट किया, तो जितना भी फ़ोटो मैंने ओपन किया है वो इस पेज के फ्रेम्स में आके फिल हो जाएंगे, रिसाइज हो जाएंगे। वर्टिकल फ़ोटो वर्टिकल फ्रेम में आएगी, हॉरिजॉन्टल फ़ोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में आएगी और आपका पेज रेडी हो जाएगा। ओके, यहाँ पर आप देखिए लेयर पैनल में जितने भी फोटोग्राफ्स फिल हुए हैं, इसे मैं ऐसा छोटा कर लेता हूँ। एक्शन पैनल की मुझे ज़रूरत नहीं है, बस लेयर पैनल की ज़रूरत है, तो मैंने एक्शन पैनल को क्लोज कर दिया। ओके, यहाँ पर आप देखिए जितने भी फोटोग्राफ्स फिल हुए हैं as a smart object fill हुए हैं, तो रेस्टराइज बटन पे क्लिक करने से क्या होता है, जितने भी स्मार्ट ऑब्जेक्ट आपके लेयर पैनल में हैं सभी के सभी एक साथ रेस्टराइज हो जाते हैं। ये देखिए मैंने रेस्टराइज बटन पे क्लिक किया और सभी स्मार्ट ऑब्जेक्ट रेस्टराइज हो चुके हैं। मैंने कंट्रोल जेड किया, वो वापस आ गया। तो यहाँ पर हमने देख लिया new page, apply element, save element, flatten, rasterize, save page मैं लास्ट में बताऊंगा। क्लोज डॉक्यूमेंट भी हमने देख लिया। यहाँ पर देख, देखते हैं हम लोग ये बैकग्राउंड। बैकग्राउंड ऑप्शन कैसे काम करता है। यहाँ पर अप्लाई एलिमेंट में वॉलपेपर बटन पे क्लिक करते हैं तो वॉलपेपर का फोल्डर ओपन हो जाता है, लेकिन यहाँ पर बैकग्राउंड बटन पे नॉर्मल बैकग्राउंड्स अप्लाई होते हैं। जैसे सिंगल कलर बैकग्राउंड पे मैंने क्लिक किया, यहाँ पर से किसी के ड्रेस का कलर ले लिया, ये देखिए जैसे मैंने यहाँ पर से ये येलो कलर ले लिया तो सिंगल कलर बैकग्राउंड अप्लाई हो रहा है। मैंने बैकग्राउंड बटन पे दोबारा क्लिक किया, यहाँ पर ड्यूल कलर बैकग्राउंड, तो यहाँ पर आप देखिए मैंने लेफ्ट साइड ब्लैक ले लिया, राइट साइड ग्रीन ले लिया।
सॉरी लेफ्ट साइड चलिए मैंने ब्लैक ले लिया, ओके किया। अब राइट साइड में ग्रीन अप्लाई कर देता हूँ। तो इस तरीके से आप यहाँ पर जो नॉर्मल बैकग्राउंड्स हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। चलिए इसे मैंने छोटा कर दिया। मैंने दोबारा बैकग्राउंड बटन पे क्लिक किया, ग्रेडियंट बैकग्राउंड। यहाँ पर ग्रेडियंट बैकग्राउंड का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर ढेर सारे ग्रेडियंट होते हैं, ये देखिए, ओके किया। उसी तरीके से यहाँ पर पैटर्न बैकग्राउंड का ऑप्शन है, ये देखिए। यहाँ पर जो ढेर सारे पैटर्न आपके फ़ोटोशॉप में होते हैं उसका इस्तेमाल आप बैकग्राउंड बनाने में कर सकते हैं। चलिए मैं दोबारा एक वॉलपेपर ले लेता हूँ। वॉलपेपर, ये वॉलपेपर मैंने अप्लाई कर लिया। इसके बाद यहाँ पर बैकग्राउंड ऑप्शन में आप देखिए एडजस्ट बैकग्राउंड का ऑप्शन है, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप बैकग्राउंड को ब्लर कर सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए मैं ब्लर कर रहा हूँ, ओके किया मैंने। उसके बाद फिर आप उसका ह्यू सेचुरेशन चेंज कर सकते हैं, आप उससे ग्रे कर सकते हैं या फिर उसका सेचुरेशन बढ़ा सकते हैं, या फिर उसे आप यहाँ से चाहें तो ब्लैक एंड वाइट भी कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। ओके, तो यहाँ पर हमने देख लिया बैकग्राउंड का भी ऑप्शन। अब हम लोग देखते हैं यहाँ क्रिएट फ्रेम का ऑप्शन। अब कोई सा भी एक न्यू पेज ले लीजिएगा, यहाँ पर क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक कीजिएगा तो ऐसा एक ऑप्शन आ जाएगा फ्रेम क्रिएट करने का। यहाँ पर एल का मतलब है लेफ्ट, are का मतलब है राइट। जैसे मैंने एल बटन पे इस ऑप्शन को सेलेक्ट किया है और यहाँ क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक किया तो लेफ्ट साइड फ्रेम बन रहा है, आप देख सकते हैं। ये है बैक का और यह है फॉरवर्ड का। मैंने बैक बटन पे क्लिक किया, वो फ्रेम डिलीट हो गया। इसी तरीके से ये देखिए मैंने राइट साइड को सेलेक्ट किया, create frame, right side frame बन रहा है। मैंने बैक किया, यहाँ पर आप देखिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल का ऑप्शन दिया है। मुझे राइट साइड वर्टिकल चाहिए, क्रिएट फ्रेम, तो आप देख सकते हैं राइट साइड में एक वर्टिकल बन गया। गो बैक, यहाँ पर आप देखिए राइट साइड चाहिए, मुझे वर्टिकल चाहिए, लेकिन दो चाहिए, लेफ्ट टू राइट, मतलब यहाँ से यहाँ दो बनेंगे। ये देखिए मैंने क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक किया तो दो फ्रेम बन गए। गो बैक, मुझे राइट साइड ही चाहिए, वर्टिकल ही चाहिए और मुझे चार फ्रेम चाहिए, लेफ्ट से राइट, क्रिएट फ्रेम। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चार फ्रेम बन गए। अब मुझे लेफ्ट साइड चाहिए, आ, एक ही फ्रेम चाहिए और वर्टिकल नहीं चाहिए, क्रिएट फ्रेम। ये देखिए बैक, मुझे लेफ्ट साइड चार फ्रेम चाहिए, मैंने दो सेलेक्ट किया, यहाँ से दो सेलेक्ट किया और सारे के सारे फ्रेम्स कलरफुल चाहिए। फ्रेम कलरफुल होने ना होने से कोई मतलब नहीं है क्योंकि उसके ऊपर तो फोटोग्राफ्स आते हैं, लेकिन फिर भी आप चाहें तो कलरफुल फ्रेम्स बना सकते हैं। ये देखिए क्रिएट फ्रेम, तो यहाँ पर कलरफुल फ्रेम बन रहा है। गो बैक, ये देखिए, इसके अलावा यहाँ पर फ़िलहाल आप जो देख रहे हैं वो डिफ़ॉल्ट फ्रेम है और यहाँ पर आप उसका रेशियो भी चेंज कर सकते हैं। जैसे मुझे लेफ़्ट साइड चाहिए दो दो चार, मतलब लेफ़्ट से राइट दो दो चाहिए, ऊपर से नीचे दो दो चाहिए, और मुझे स्क्वायर चाहिए। ये देखिए स्क्वायर, क्रिएट फ्रेम, तो आप देख सकते हैं स्क्वायर फ्रेम बन रहा है। बैक, ओके, मुझे लेफ़्ट साइड चाहिए बस एक ही। यहाँ पर आप देखिए मैं बार बार इसका वैल्यू चेंज कर रहा हूँ। अगर आपको रीसेट करना है तो यहाँ पर आप रीसेट कर दीजिएगा। जैसे आप देखिए यहाँ पर 16 है, यहाँ पर 5 है और यहाँ पर चलिए मैंने कुछ और फ्रेम सेलेक्ट कर लिया है। जैसे ही मैं रीसेट करूँगा सारा रीसेट हो जाएगा। तो लेफ़्ट साइड मुझे चाहिए एक फ्रेम, लेकिन मुझे स्क्वायर वाला फ्रेम नहीं चाहिए, मुझे फेदर वाला फ्रेम चाहिए। तो यहाँ पर आप देखिए स्ट्रोक को आपको हटा देना है और जितना फेदर आपको देना है आप दे सकते हैं। जब ये स्ट्रोक ऑन रहेगा तो आप फेदर नहीं दे पाएंगे। तो मैंने यहाँ पर इसे स्ट्रोक हटा दिया, फेदर दे दिया हंड्रेड का, क्रिएट फ्रेम। तो आप देख सकते हैं फेदर के साथ फ्रेम क्रिएट हुआ है। गो बैक, मुझे चार फ्रेम चाहिए और फेदर के साथ चाहिए। क्रिएट फ्रेम, आप देख सकते हैं चार फ्रेम बन रहा है और फेदर के साथ बन रहा है। गो बैक, यहाँ पर आप देख सकते हैं फ़िलहाल जो फ्रेम है स्क्वायर के रूप में बन रहा है। मैं चाहता हूँ कि कोई दूसरा फ्रेम बने, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ढेर सारे फ्रेम के ऑप्शन दिए हुए हैं और यहाँ पर फ्रेम का प्रीव्यू नज़र आता है। जैसे मैंने 20 नंबर का ले लिया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रेम ऐसा बन रहा है। मैंने लेफ्ट साइड, मैंने यहाँ पर चलिए 20 नंबर का फ्रेम ले लिया, लेफ्ट साइड चाहिए, क्रिएट फ्रेम। तो ये देखिए फ्रेम बन गया है। गो बैक, मैंने कोई दूसरा फ्रेम ले लिया 38 नंबर का, यहाँ पर आप देखिए क्रिएट फ्रेम, ये इस तरीके से बन रहा है। गो बैक, मैंने यहाँ पर 90 नंबर का फ्रेम ले लिया, लेफ्ट साइड चाहिए, ये देखिए उस तरीके का फ्रेम बन रहा है। फिर इसे आप चाहें तो क्लोज कर सकते हैं और इसे एडजस्ट कर सकते हैं जहाँ पर भी आपको रखना हो। इसके अलावा आप जो फ्रेम टूल है उसका इस्तेमाल दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं। जैसे ये देखिए फ़िलहाल ये ऑटोमेटिक एरिया सेलेक्ट करता है, लेकिन आप चाहें तो एरिया सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मैंने इतना एरिया सेलेक्ट कर दिया, अब मैंने क्रिएट फ्रेम बटन पे क्लिक किया, मुझे लेफ्ट से राइट चाहिए पाँच और चाहिए वर्टिकल, क्रिएट फ्रेम। तो आप देख सकते हैं कि आपने जो एरिया सेलेक्ट किया है वहाँ पर ये फ्रेम बन रहा है। गो बैक, मुझे इस सेलेक्टेड हिस्से में दो फ्रेम चाहिए, लेफ्ट टू राइट दो चाहिए और वर्टिकल नहीं चाहिए, क्रिएट फ्रेम। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर vertical frame, I mean horizontal frame बन रहा है। मैंने गो बैक किया, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो नॉर्मल फ्रेम बनते हैं उनका रेशियो रहता है सिक्स बाई फोर, ताकि उसमें फोटोग्राफ्स परफेक्टली फिल हो जाए। मैंने गो बैक किया और यहाँ पर मुझे रेशियो कुछ नहीं चाहिए, मतलब मैं चाहता हूँ कि ये इतना जो एरिया सेलेक्ट हुआ है उस पूरे में बस दो फ्रेम बने। तो यहाँ पर आप देखिए क्रिएट फ्रेम, तो उसमें बस दो फ्रेम बन रहे हैं। तो इस तरीके से आप एरिया सेलेक्ट करके भी फ्रेम क्रिएट कर सकते हैं। जैसे ये देखिए मैंने यहाँ पर इतना एरिया सेलेक्ट किया, क्रिएट फ्रेम, मुझे इसमें चार फ्रेम चाहिए और चारों के चारों स्क्वायर चाहिए। क्रिएट फ्रेम, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर फ्रेम क्रिएट हो गया है। तो आप चाहें तो एरिया सेलेक्ट करके भी फ्रेम बना सकते हैं और आप चाहें तो बिना एरिया सेलेक्ट किए इस लेफ्ट और राइट ऑप्शन का इस्तेमाल करके भी आप फ्रेम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर से आप अलग-अलग तरीके के फ्रेम क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पर से आप स्ट्रोक डाल सकते हैं, आप स्ट्रोक का कलर डिसाइड कर सकते हैं, स्ट्रोक कितना मोटा पतला होगा यहाँ से आप वो डिसाइड कर सकते हैं। तो यहाँ से फ्रेम बनाने का ये जो ऑप्शन है बहुत आसान है और बहुत ईजी है। ओके, अब देखिए हमने यहाँ पर मान लेते हैं फ्रेम क्रिएट कर लिया, बैकग्राउंड सिंगल कलर बैकग्राउंड मैंने ब्लैक कलर ले लिया या फिर रेड कलर ले लिया। बैकग्राउंड ड्यूल कलर बैकग्राउंड, पहले लेफ्ट साइड के लिए कलर पूछेगा, लेफ्ट साइड मुझे चाहिए ब्लैक, राइट साइड मुझे चाहिए ब्लू। ये देखिए उसी तरीके से यहाँ पर <clears throat> एरिया टू फ्रेम का भी बटन है। मैंने इतना एरिया को सेलेक्ट किया, इतने फ्रेम्स को सेलेक्ट किया और डिलीट कर दिया। अब देखिए मैं काम करता हूँ, मैंने यहाँ पर इतना एक एरिया, दो एरिया, तीन एरिया और यहाँ पर से चार एरिया ले लिया। इस एरिया को मुझे फ्रेम में कन्वर्ट करना है तो मैं यहाँ पर एरिया टू फ्रेम बटन पे क्लिक करूँगा तो मेरा सेलेक्ट किया हुआ हिस्सा ऑटोमेटिक फ्रेम में कन्वर्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं प्रोसेस हो रहा है और आप देख लीजिए यहाँ पर चार फ्रेम बन चुके हैं। और ये जो एरिया टू फ्रेम होता है या फिर क्रिएट फ्रेम बटन की सहायता से आप जो फ्रेम बनाते हैं वो ऑटोमेटिक फ्रेम बनते हैं। कहने का मतलब ये है कि उनका नाम स्पेसिफिक रहता है, जैसे Toolkit फ्रेम ऑटो। तो जब भी आप सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक करेंगे, ये देखिए, तो सारे के सारे फ्रेम्स ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर दस फ्रेम सेलेक्ट हो गए हैं। ये देखिए फिलहाल एक सेलेक्टेड है। मैंने जैसे ही सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक किया, सभी के सभी फ्रेम ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएंगे। ओके, अगर आप मैनुअली फ्रेम बनाते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर इतना एरिया सेलेक्ट किया और इसमें सॉलिड कलर डाल दिया, रेड कलर डाल देता हूँ फिलहाल। तो यहाँ पर इस फ्रेम का नाम आप देख सकते हैं, इसका नाम कलर फिल है। अगर मैं यहाँ पर से सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक करूँगा तो वो फ्रेम सेलेक्ट नहीं होगा। ये देखिए सेलेक्ट ऑटो फ्रेम, वो फिलहाल बस इतने फ्रेम को सेलेक्ट करेगा। उसने सिर्फ छः फ्रेम को सेलेक्ट किया है, इसे छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि इसका नाम Toolkit फ्रेम ऑटो नहीं है। तो अगर आप चाहते हैं कि ये भी ऑटो फ्रेम में कन्वर्ट हो जाए तो बस आपको क्या करना है, इस रीनेम बटन पे क्लिक करना है। ये देखिए मैंने इस रीनेम बटन पे क्लिक कर दिया, रीनेम हो गया। अब मैं सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे क्लिक करूंगा तो सभी के सभी फ्रेम सेलेक्ट हो जाएंगे। ये देखिए। और एक बार अगर आपने ऑटो फ्रेम बना लिया है, इसको रीनेम कर दिया है, तो उसके बाद आप इसको ऐसे डुप्लीकेट भी करेंगे। जैसे मैंने दो बना लिया, इसको ऐसे चार बना लिया, चलिए मैं और कॉपी कर लेता हूँ, इसे ऐसा छः बना लिया। मतलब बस आपको एक बार फ्रेम को रीनेम करना है, उसके बाद वो ऑटो फ्रेम में कन्वर्ट हो जाता है। अब देखिए मैं सेलेक्ट ऑटो फ्रेम बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा, सभी के सभी फ्रेम सेलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ के छः फ्रेम और यहाँ के छः फ्रेम, बारह फ्रेम सेलेक्ट हो चुके हैं। तो इससे क्या होता है, कोई सा भी आप एरिया सेलेक्ट करते हैं वो ऑटोमेटिक फ्रेम में कन्वर्ट हो जाता है। रीनेम से क्या होता है, किसी भी फ्रेम वाली लेयर को हम लोग रीनेम कर सकते हैं, तो उससे क्या होता है, उसको सेलेक्ट करने में आसानी होती है। ओके, अब ये देखिए मैं आपको बताता हूँ रीऑर्डर फ्रेम क्या होता है। एक न्यू पेज लेता हूँ और यहाँ पर क्रिएट फ्रेम, इसको मैं लेफ्ट साइड कर लेता हूँ, मतलब लेफ्ट साइड एक चाहिए, राइट साइड भी एक चाहिए। ओके, यहाँ पर आप देखिए जो फ्रेम्स का नाम है Toolkit फ्रेम और कुछ नंबर्स हैं। जब मैं इन दोनों फ्रेम को सेलेक्ट करूँगा और रीऑर्डर करूँगा तो आप देखिएगा जो जो फ्रेम लेफ्ट साइड है वो वन हो जाएगा और जो फ्रेम राइट साइड है वो टू हो जाएगा। ये देखिए, ये लेफ्ट साइड है, ये क्या हो गया फ्रेम वन और ये क्या हो गया फ्रेम टू। कहने का मतलब पहले इसमें फ़ोटो फिल होगी और उसके बाद टू में फिल होगी। चलिए इसका मैं ऑर्डर चेंज कर देता हूँ। इसको मैं इस साइड रख लिया, इसको मैं इस साइड रख लिया। अब देखिए ये क्या है, फ्रेम टू। मैंने दोबारा दोनों लेयर को सेलेक्ट किया, रीऑर्डर फ्रेम बटन पे क्लिक किया, तो आप देख सकते हैं जो लेफ्ट साइड है वो फ्रेम वन हो गया है और जो राइट साइड है फ्रेम टू हो गया है। यहाँ पर कितनों भी फ्रेम्स हों, जैसे ये देखिए मैंने यहाँ पर और फ्रेम बना लिए ऐसा। मैंने सभी फ्रेम वाली लेयर को सेलेक्ट किया, रीऑर्डर बटन पे क्लिक किया, तो ये देखिए ये सबसे पहला फ्रेम हो गया फ्रेम वन, ये दूसरा फ्रेम हो गया फ्रेम टू, ये तीसरा फ्रेम हो गया फ्रेम थ्री, ये चौथा फ्रेम हो गया फ्रेम फोर और ये पांचवा फ्रेम हो गया। मतलब यहाँ पर ऑटोमेटिक उनकी नंबरिंग हो जाती है ताकि फोटोग्राफ्स उस सीक्वेंस में उसमें फिल हो। ओके, चलिए मैंने यहाँ पर एक बैकग्राउंड डाल दिया। ओके, यहाँ पर आप देखिए अब स्ट्रोक का ऑप्शन है, आप कोई सा भी एक फ्रेम सेलेक्ट कीजिए, स्ट्रोक बटन पे क्लिक करके आप उसमें स्ट्रोक दे सकते हैं जैसा भी आप चाहें। जो स्ट्रोक आपने दिया है उसको आपको रिपीट करना हो बाकी के फ्रेम में, तो बाकी के फ्रेम्स को आपको सेलेक्ट करना है और रिपीट स्ट्रोक बटन पे क्लिक करना है, तो वो फ्रेम, वो बॉर्डर सभी फ्रेम में रिपीट हो जाएगा। ये देखिए मैंने इसे सेलेक्ट किया, स्ट्रोक बटन पे क्लिक किया, ये डिफ़ॉल्ट स्ट्रोक होता है, मैंने स्ट्रोक का कलर बैकग्राउंड के कलर से मिलता जुलता रख लिया। ये देखिए अब मुझे यही स्ट्रोक इन चार फ्रेम में चाहिए, तो मैंने इन चारों फ्रेम को सेलेक्ट किया, मतलब तीन फ्रेम को, रिपीट स्ट्रोक।
तो जो स्ट्रोक है वो इन तीनों फ्रेम में रिपीट हो रहा है। उसके बाद यहाँ पर दिया है स्वैप बटन। स्वैप बटन कैसे काम करता है मैं आपको दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं इन चारों फ्रेम में फ़ोटो डाल लेता हूँ। इसमें मैंने ये डाल लिया, ये फ्रेम मैंने सेलेक्ट किया, इसमें मैंने ये डाल लिया, ये मैंने सेलेक्ट किया, इसमें मैंने ये डाल लिया, इस पर मैंने ये डाल लिया, इस फ्रेम में मैं डाल लेता हूँ इस फ़ोटो को। ओके, अब मान लेते हैं कि इस फ़ोटो को आपको यहाँ पर रखना है और इस फ़ोटो को आपको यहाँ पर रखना है। तो इन दोनों फ्रेम को शिफ्ट बटन दबाए रखते हुए आपको सेलेक्ट करना है, स्वैप बटन पर क्लिक करना है, वो दोनों फ़ोटो स्वैप हो जाएगा। ये देखिए फ़ोटो स्वैप हो गया। जैसे मुझे इस फ़ोटो को यहाँ पर रखना है, मैंने इसे सेलेक्ट किया, इसे सेलेक्ट किया, स्वैप बटन पर क्लिक किया, फ़ोटो स्वैप हो गया। ओके, उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है सर्च ऑटो पीएसडी का बटन, मैं इसके बारे में बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ ये क्या होता है। ये second button basic PSD correction, मतलब मान लेते हैं कोई सा भी आप पीएसडी ओपन करते हैं, जैसे ये एक पीएसडी ओपन है, पीएसडी टेम्पलेट्स है, इसमें ग्रुप्स बने हुए हैं, मान लेते हैं इतने सारे ग्रुप हैं, कंट्रोल जी कर दिया मैंने, ग्रुप बना दिया। यहाँ पर देखते हैं इस इन चार फ्रेम को मैंने लिंक कर दिया, <clears throat> background को मैंने चलिए अनलॉक कर दिया। मतलब इस टाइप से यहाँ पर चलिए इशू है। जो पीएसडी फ्रेम आप लेते हैं मार्केट के, उसमें कई सारे में ग्रुप्स बने होते हैं, कई सारे फ्रेम्स लिंक होते हैं, कई बार बैकग्राउंड लॉक नहीं होता है। तो उन पीएसडी में बेसिक करेक्शन करने के लिए बेसिक पीएसडी करेक्शन का यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है। इस पर आप क्लिक कीजिए, बेसिक पीएसडी करेक्शन होगा। जो पुराने फोटोग्राफ्स क्लिपिंग मास्क के जरिए फिल किए हुए होंगे वो भी रिमूव हो जाएंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे फोटोग्राफ्स रिमूव हो गए हैं, बैकग्राउंड भी लॉक हो गया है, जो ग्रुप था वो भी अनग्रुप हो गया है, जो लिंक था वो भी अनलिंक हो गया है। तो इससे क्या होता है, बेसिक पीएसडी करेक्शन, मतलब जब भी किसी भी पीएसडी टेम्पलेट्स में आपको फ़ोटो फिल करने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप सबसे पहले पीएसडी टेम्पलेट को ओपन करने के बाद बेसिक पीएसडी करेक्शन बटन पे आप क्लिक कर दीजिएगा, तो उस पीएसडी में करेक्शन हो जाएगा और फिर आपको उसमें फ़ोटो फिल करने में कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप बस फ्रेम सेलेक्ट कीजिएगा, किसी भी इमेज पे डबल क्लिक कीजिएगा, वो फ़ोटो फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर पीएसडी करेक्शन डिटेल में दिया हुआ है, इस पर मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं ढेर सारे पीएसडी करेक्शन के ऑप्शन आ रहे हैं, जैसे flip vertically, flip horizontally, remove text layer, remove clipping mask, remove hidden layer, lock background layer, rasterize smart object, split combined layer, crop canvas, remove guide, rename layer. इस टाइप से ढेर सारे जो पीएसडी रिलेटेड करेक्शन के वर्क होते हैं वो यहाँ पर दिए हुए हैं ताकि आप आसानी से उसका इस्तेमाल कर पाएँ। और ओपन पीएसडी क्या काम करता है, जैसे यहाँ पर से आप पीएसडी टेम्पलेट ओपन कर रहे हैं डबल क्लिक करके, अगर आप चाहते हैं कि ये जो मेन पैनल है ये नज़र ना आए तो इसे आप मिनिमाइज करके भी यहाँ पर से ओपन पीएसडी कर सकते हैं। मैंने ओपन पीएसडी बटन पर क्लिक किया, ये देखिए कोई सा भी पीएसडी मैं ओपन कर लूँगा।
मुझे यहाँ पर से ये फ्रेम पसंद नहीं आ रहा है, जैसे ये फ्रेम मुझे पसंद नहीं आ रहा है। यहाँ पर मुझे कुछ पीएनजी फ्रेम चाहिए, अप्लाई एलिमेंट, यहाँ पर पीएनजी फ्रेम बटन पे क्लिक किया मैंने, यहाँ पर ये पीएनजी फ्रेम मैंने ले लिया। यहाँ पर नीचे में मुझे कुछ क्लिप आर्ट डालना है, अप्लाई एलिमेंट क्लिप आर्ट, ये देखिए ये क्लिप आर्ट यहाँ पर आ गया है। मुझे बैकग्राउंड पिंक कलर का चाहिए राइट साइड में, मैंने बैकग्राउंड बटन पे क्लिक किया, dual colour background, left side white ही रहने दिया, राइट साइड मैंने कर दिया इस कलर का। तो ये देखिए इस तरीके से आप यहाँ पर जो Quick Tools दिए हुए हैं उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर सेव पेज का ऑप्शन बाकी रह गया है, मैं इसके बारे में बताता हूँ और ये सर्च ऑटो पीएसडी के बारे में बताता हूँ। सेव पेज कैसे काम करता है? सेव पेज किसी भी एल्बम पेज को सेव करने का काम आता है। जैसे इसमें मैं इमेज डाल देता हूँ। मैंने तीन फ्रेम को सेलेक्ट किया, यहाँ पर से दो हॉरिजॉन्टल और एक दो वर्टिकल और एक हॉरिजॉन्टल फोटो को सेलेक्ट किया। Right click, fill horizontal vertical wise, vertical photo vertical frame में, हॉरिजॉन्टल फोटो हॉरिजॉन्टल फ्रेम में जाके फिल हो जाएगी, रिसाइज हो जाएगी। इस पेज को आपको सेव करना है तो यहाँ पर सेव पेज ऑप्शन दिया हुआ है। आप एज ए जेपीजी सेव कर सकते हैं, एज ए पीएसडी सेव कर सकते हैं, एज ए जेपीजी पीएसडी दोनों सेव कर सकते हैं। यहाँ पर आपका आउटपुट फोल्डर लिंक किया हुआ है, वो ओपन हो जाएगा अगर आप ओपन आउटपुट फोल्डर बटन पर क्लिक करेंगे। आप चाहते हैं तो कोई सा भी दूसरा फोल्डर लिंक कर सकते हैं। जैसे मैंने लिंक फोल्डर बटन पे क्लिक किया, डेस्कटॉप में मैंने एक न्यू फोल्डर बना दिया, इसका नाम दे दिया मैंने मोहित, ओके कर दिया। तो अब जो भी मैं सेव करूँगा, जो भी पेज मैं सेव करूँगा वो उस मोहित नाम के फोल्डर में सेव होगा। मुझे जेपीजी पीएसडी दोनों फॉर्मेट में चाहिए। सेव करेंट पेज, वो ऑटोमेटिक आउटपुट फोल्डर में जेपीजी और पीएसडी फॉर्मेट में सेव हो जाएगा। आइए देख लेते हैं। मैं यहाँ पर से ये मोहित नाम का फोल्डर है, जेपीजी पीएसडी बोथ, ये देखिए एक जेपीजी फॉर्मेट और एक पीएसडी फॉर्मेट में वो पेज सेव हो चुका है। तो ये सेव पेज बटन कैसे काम करता है आपको समझ में आ गया है। मैं क्लोज डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ। अब देखते हैं ये ऑटो सर्च ऑटो पीएसडी कैसे काम करता है। मान लीजिए आपने यहाँ पर दो फोटोग्राफ्स ओपन किया है। मैंने दो फोटोग्राफ्स ओपन कर लिया है और यहाँ सर्च ऑटो पीएसडी बटन पे जैसे ही क्लिक करूँगा, यहाँ पर से कीबोर्ड से कंट्रोल we press करूँगा तो ऐसे टेम्पलेट शो होंगे जिसमें दो फ्रेम्स हैं। ओके, इसे मैंने कर दिया मिनिमाइज। मैं कुछ फोटोग्राफ्स और ओपन कर लेता हूँ।
इन फोटोग्राफ्स को मैंने ड्रैग करके फ़ोटोशॉप में ओपन कर लिया। अब मुझे इन फोटोग्राफ्स के लिए पीएसडी टेम्पलेट सर्च करना है। सर्च ऑटो पीएसडी बटन पर मैं क्लिक करूंगा, कीबोर्ड से कंट्रोल वी बटन दबाऊंगा तो ऐसे टेम्पलेट्स होंगे जिसमें मेरे ओपन किए हुए फोटोग्राफ्स प्रॉपरली आ जाएंगे। तो सर्च ऑटो पीएसडी की सहायता से आप ओपन किए हुए इमेज के लिए पीएसडी टेम्पलेट सर्च कर सकते हैं। तो मैंने जल्दी जल्दी इन सभी ऑप्शंस के बारे में बताने की कोशिश की है। यहाँ पर और भी ढेर सारे ऑप्शंस हैं जिसके बारे में अभी हम लोग को सीखना बाकी है, लेकिन ये जो क्विक टूल है उसका इस्तेमाल आप बहुत आसानी से कैसे कर सकते हैं मैंने आपको बताया। क्योंकि देखिए, ये देखिए, जस्ट फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पर एक ये पेज ले लिया है पीएसडी टेम्पलेट्स। अगर मुझे इसमें बैकग्राउंड डालना है तो मैं चाहूँ तो Album Toolkit के बैकग्राउंड ऑप्शन में जाके यहाँ पर से बैकग्राउंड पे डबल क्लिक भी कर सकता हूँ, वो बैकग्राउंड यहाँ पर आके सेट हो जाएगा। अगर मुझे क्लिप आर्ट ऐड करना है, मैं यहाँ पर से जाके क्लिप आर्ट ऑप्शन में जाके क्लिप आर्ट भी ऐड कर सकता हूँ। ये देखिए, अगर मुझे इसमें मास्क फ्रेम डालना है या फिर कोई दूसरा फ्रेम डालना है वो भी मैं कर सकता हूँ यहाँ पर जाके। लेकिन आप चाहें तो क्विकली यहाँ पर से भी कर सकते हैं। Apply element, clip art, clip art का फोल्डर ओपन हो जाएगा। अप्लाई एलिमेंट, वॉलपेपर, वॉलपेपर का एलिमेंट हो जाएगा। ये देखिए, मतलब अप्लाई हो गया। तो आप यहाँ पर मान लीजिए कि आपने बस इमेज का थंबनेल ओपन करके रखा है और आप बाकी के वर्क स्पेस में नहीं जाना चाहते हैं, तो ये जो क्विक टूल्स है ये बहुत काम आता है और ये उतना ज़्यादा स्पेस भी नहीं लेता है, यहाँ पर रहता है। तो इस तरीके से आप इस क्विक टूल ऑप्शन का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में हमने देखा इस क्विक टूल ऑप्शन के बारे में। ये ऑप्शन आपको कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.